वेल्कम बैक राज़ी और गुट मॉली से अवसरी में एक तफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं इंटरनाशनल रिलेशन्स यह लवज आपने सुना होगा इस पे प्रॉपर एक स्टडी है इस पे प्रॉपर एक टिग्री मिलती है इसमें बैचलर्स भी होता है इसमें मास्टर्स भी होता है International Relations का मडलब है कि बहlor किएलोकोमी तालूकात जो International Relations पढ़ते हैं वो किस तरह से मुलको कौम की तरक्की में एहम किरदार अदा कर सकते हैं किस तरह से अपने Relations बहन हाँ बहतर कर सकते हैं इस भार हम आज सेग्मेंट में जानेंगे हमारे साथ जो महमान हैं जो इस टॉपिक में हमसे बात करेंगी वो हैं डॉक्टर मरीम आजम असिस्टन प्रोफेसर हैं डिपार्टमेंट आफ इंटरनाशनल रिलेशन्स की लहौर कॉलेज आफ वमन युनिवरस्टी से तो मैं को प्रोग्राम में खुशाम अलेकुम मैं में मेरा पहला सवाल आप से यह है कि इन्टनाशनल रिलेशन्स की तालीम क्यों जरूरी है जैसे हम देखते हैं कि ग्लोबलाइजेशन के प्रोसस के बाद से जो है वो चीजे इतनी जादा इंटर्डिसिप्नलरी है कि इन्ट इन्टनाशनल रिलेशन्स की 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 नहाईती अहम सब्जेक्ट है, ताके एक जो पता लग सके कि पाकिस्तान को कैसे प्रिजेंट कर सकते हैं on different international forum एक तो हमारी जो है वह एक श्टेट डिप्लोमसी होती रूर साथ बहुत इंट इंग्रीडियंट जो है जो है उनकी इंपावर्मेंट और सुस्टेनबिलिटी और पॉर्टन सवाल है कि इंटरनाशनल इलेशन्स की तालीम जो स्टूडन्ट हासल करते हैं तालीम आसल करने के बाद किन शौबाजात को जो जो इनकर सकते हैं यहां पनी सर्विसेज दे सकते हैं इसके वार में लेकिन वार के साथ साथ हम देखे हैं कि इतनी आपकी स्ट्रेटेजिक कम्यूनिकेशन है आपके इस पी आर की सीट साथी है फिर इससना आप यहां पर बैठेमेंट में पुलीस देपार्मेंट में भी जो जो इनकर सकते हैं आपके तिफर्ट तिंक तैंक्स और रिसर्च औ आपके बाहर पूरी एक दुनिया है जहां पर जो है आप न्यू एवन्यूस जहां उनको एक्स्टोर कर सकते हैं अचा मैम इंटनाशनल रिलेशन्स की स्ट्डी जो है वो जिन्देगी में बहुत सारे चैलेंजिस आते हैं लाइफ थ्रेट्स आते हैं उन से निमेटने के ल में चीजें थैंट सिख्फाता हैं सबसाँ थैर चैसे ढार आपको आर यहां और डेलोग डिस्कोर्स और डिपलो मिशी सिख्वाता है और अगर बेल समवसी तедиप्लो मिसी डिपलो मिसी टो बहुत हैं अगर आख सके अफे स्केल मुग्तिलिफ कार्टिक्वूं चाहता दूरी इंटिन HOW इतनासं कांविप एस था कि credit कार्टिक्वेस से जहां से झाल बीनियशन से चाहता तो सब्सक्वन. और इसे जो स्केल हैं अ स्केलिंट के शच की गोधना बन जा दाथिया है फिर उसके बाद हम देखते हैं कि डिप्लोमिसी जो डिप्लोमिसी है वो भी एक बहुत इंपॉर्टन जो है वो चीज है कि हम किस नहीं से एक म्याना रवी के साथ एक बुद्बारी के साथ अपने मसायल को हल कर सके फिर इंटर्नाशनल रिलेशन आपको एक और बहुत इंपॉर्टन चीज सिखाता है कि आपने किस नहीं जिन्दगी के चैलेंज इसको जो है वो कन्फरंट करना है उनको फेस करना है फ्रम दो वेरी फ्रॉंट फर एक्सम्पल आपको आपको क्राइस मेनेजमेंट सिखाता है जो है आपनो सको मैनेज करना है तो यह जो एक पर इंटर्नाशनल रिलेशन और सेकंड लिज जो सबसे इंपॉर्टन बात है पोलिसी मेकिंग इंटर्नाशनल रिलेशन के स्टूडन्स के बहुत अच्छा लेगाउट एंड़ अच्छा बना सकते हैं क्योंके वो दुनिया क इंटर्नाशनल रिलेशन्स की कितनी वैल्यू है और किस हद तक यह एक वाइटल डूल प्ले कर सकता है इंटर्नाशनल रिलेशन्स ग्लोबल इवंट्स में क्योंके सारे मामलाथ तो दुनिया के साथ ही होते ने सिराब ने का कि हमको फॉरन ऑफिस को जोईन कर सकते हैं और हम अपनी सिचुशन्स वगरा दे सकते हैं तो मैं इसके बार में जार बतारी तो ने कि अजहां तक ग्लोबल इवंट्स का तालोक हम देखते हैं कि आफ्टर यह जो मीडिया रेवलूशन आया और जिससां हमारे पस जो है वो स्मार्ट फोन का कॉंसेप्ट आया तो आप अपने पहले सेग्मेंट में घजा की बात की तो आप जब हमारे पस जब एक ट्वीट आती है यह वहां से जो पालिस्टीन एक्टिविस्ट जो है वो कोई अपनी आउनलाइन जो है कोई वीडियो शेयर करते हैं तो उसका इंपक्ट हमारे पर भी होता है और हम उस चीज को फील कर सकते हैं और हम उसको रिस्पॉंड भी करना चाहते हैं तो इस सांस हम देखते हैं कि ग्लोबल इवंट्स और अगर हम उसके साथ एक मीडिया की किनेक्टिविटी देखें तो उन्हों चीजों को बहुत जादा जोड़ दी है जोड़ दी है सेकेंडली अगर हम बात क जब जो रियासते हैं वो आपस अपने तालुकात को बेतर बनाएं और इन्फरादी तोर पे भी हम एक लिंकिजिज और किनेक्टिविटी जो दूसी दुनिया के साथ कर सकें बिल्कुल सही का आपने अचा मैम शहरियों की स्कुरिटी के लिए ये जो इंटरनाशनल जो है वो क्रियेट हो रहा है तो डिजिटल सेक्योरिटी और जो एक इन्फरमेशन अविरनेस है अबाउट सेक्योरिटी वो हमारे शहरियों के लिए जो हो बहुत जादा ज़रूरी है तो फॉर एक्जेम्पल हम यहां पर लहुर में बैठे हैं लहुर को ही देख लिए तो को हम एक स्मार्ट सिटी के तोर पर जो हो कनवर्ट कर सकते हैं और उसमें इंटरनेशनल रिलेशन्स हमें ऐसे हल्प आउट कर सकता है कि हम दुनिया के मुखतलिफ जो हमारी डिवेलप गलोबल गवर्नेंस वेलेटेड सिटीज हैं उनके मॉडल्स को अगर हम देखें और उ ठीक है तो आप देखें हैं वह ओर इसके रिए और इनल उक्वामी तालोकाइ़ उसके इसके बैक बन तॉज तो इसमें अड़र रोर बाड़ ओर UP दीक हम उवर ओर आम आ ए हम अदुज हैं के दिखें लिए तो इसमें हमें देखना चाहिए कि इसमें टीपलोमसी में सकते हैं दुनिया के मुख्तलिफ मुमाले के साथ रिलेशिशन्शिप को मिंटेन करने के लिए और पाकिसान के हवाले से यहां पर मैं जरूर बात करना चाहूंगी कि पाकिसान के पास बहुत सी अपुचिनिटीज कि अब भी हमारे बहुत से अनेक्स्प्लोर्ड वीजिन जिनके साथ हमने अपने फॉर्ण पॉलिसी और डिप्लोमिसी जो है वो उसमें कोई बेतर करने की बहुत जरूरत है फॉर एक्जामपल अगर हम आफ्रिकन वीजिन की बात करें तो हम आफरिका में हमेशां जो है वहां तो हमारे बाकी यॉरप के बहुत से कुछ मुमालेक हैं जिनमें हमारे बहुत पोटेंशल है लेकिन अभी भी हमारे उनके साथ तालुका जो आनेक्स्प्लोर्ड है तो बैनल अलग्वामी तालुकात अगर हम पाकिस्तान के हवाले से देखें तो मैं उसमें समझती हूँ कि हमारे बहुत जादा उपरचिनिटीज हैं कि हम खाली जो है वो एक ट्रडिशनल फ्रेमवर्क से बाहर निखलें और नॉन ट्रडिशनल फ्रेमवर्क में हर स्टेट के साथ बराबरी की सता पर अच्छे तालुकात रखें क्यूंके अब जो हमारी जो नई पाकिसान की गर्म सब्सक्राइब करें उसमें इंटर्नाशनल इलेशन्स की स्टडी किस हद तक फाइदा दे सकती है स्टेटी प्रेमट इसे करें तो सेफ सिटी अगर पाकिसान के हवाले से देखें तो यह एक लैंड मार्प्रोजेक्त मैं इसको समझूँँएं क्यूंकर मेरी अपनी स्टड इसके अगरिशनल इसकोरिटी और टेरिरिजम से रिलेटेड़ है तो सवाले से देखें के सेफ सिटी का जो प्रोजेक्त है बहुत जादा फिसलिटेट कर सकता है आपकी काम्टर टेरिरिजम को भी आपके शहर की सेक्योर्टी को भी सो मैं यह समझ्झती हूं कि और दूसर चीडरिजरों प्रोज़्स सेटांतर गर के dakले के अथा जुडिशंटी कितिश को भी स्टी करिण इसकोर्स अथे हैं नौन च्रिशनल सेट्प्योर्टी डिसकोर्स को भी सटी कर्तें तो यह सारी चीज़े एक सिटी की सिटी की स्क्यरटी के लिए बगी जादाना इंपॉर मेरे खाल में ये प्रोजेक्ट जो है जब दूसरे स्क्यूरिटी इदारों के साथ अपना जिस्सा से इनका लाइज ओन है अगर इस इदारे पे जादा मजीद और इन्वेस्मेंट हो और इसको स्ट्रुक्चरली भी और फॉंक्शनली भी जो है वो और जादा जो है इस पे काम हो तो I think it can benefit the whole security apparatus of the city as well and the province as well thank you very much ma'am आपर इमना कीमती वक्त हमें दिया जी यही थी हमारे साथ assistant professor dr. mariam आजम जोनों इंटरनाशनल लेशन्स के बारे में हमें बताया कि क्या है किस तरह से हैं किस तरह से help provide कर सकते हैं किस तरह से बैलेनक मामी तालोकाद बेतर हो सकते हैं किस किन challenges को हम किस तरह से deal करें तो बेतरी आ सकती है यह सब इनों ने हमें इस पने अपने सेग्मेंट में बताया अब हमें लेना है एक छोटा सा ब्रेक हमारे साथ रोगेगा stay with us प्रेक हमें लेड़ हमें लेड़ा हैं